Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस video में लेकर आए हैं Lucent Subjective book से बायोलॉजी। तो जैसे कि लास्ट video में आपसे पूछा गया था कि इकोनॉमिक्स या फिर बायोलॉजी स्टार्ट किया जाए, तो काफ़ी लोगों की कमेंट में बायोलॉजी देखने को मिला, तो हमने सोचा कि चलो पहले बायोलॉजी को कंप्लीट कर लिया जाए। तो पेज नंबर 236 से लेकर 238 तक हम इस video में देखने वाले हैं। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं मैंने पूरी कोशिश की है बनाने की, ठीक है। और रही बात इससे पहले की जो हमने video आपको प्रोवाइड कराई थी, ज्योग्राफी ख़त्म किया गया, हिस्ट्री ख़त्म हुआ, तो आप उन दोनों के मास्टर video भी देख सकते हैं, हमारे चैनल पे अवेलेबल है। आज मैंने मॉर्निंग में पाँच घंटे की जो कि ज्योग्राफी की क्लास आपको प्रोवाइड कराई है, पूरे एक ही video में पूरा ज्योग्राफी ख़त्म हो जाएगा Lucent Subjective book से। तो अगर आपने नहीं देखा है तो उस video को जा करके ज़रूर देख लीजिएगा ज्योग्राफी कंप्लीट करने के लिए। तो बस इस video के साथ एंड तक बने रहिए। दो टॉपिक आपको इस video में देखने को मिलेगा, जीवधारियों का वर्गीकरण और कोशिका विज्ञान से संबंधित जो भी कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है वो। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन बनता है कि जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन डी, लैमार्क और ट्रेविरेनस यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। और साथ ही साथ अगर आपसे क्वेश्चंस पूछ ले कि इन्होंने सबसे पहले जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग कब किया था, तो वहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन ए, 1801 ईस्वी में इन्होंने सबसे पहले जो कि जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किया गया था, ये आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान के जनक के नाम से किसे जाना जाता है? अरस्तु। अरस्तु यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। जीव विज्ञान का एक क्रमबद्ध ज्ञान के रूप में विकास जो दिया गया था, प्रसिद्ध ग्रीक जो दार्शनिक थे अरस्तु, इनके काल में हुआ था। और उन्होंने ही सर्वप्रथम पौधे एवं जंतुओं के जीवन के विभिन्न पक्षों के विषय में अपने विचार को प्रकट किया था, इसलिए इनको कहा जाता है अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक, और साथ ही साथ इन्हें जंतु विज्ञान के जनक के रूप में जाना जाता है, यानी फादर ऑफ बायोलॉजी और फादर ऑफ जूलॉजी दोनों को कह सकते हैं अरस्तु, राइट। क्वेश्चन नंबर फोर, वनस्पति शास्त्र के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? वनस्पति शास्त्र के जनक के रूप में किसे जानते हैं? वनस्पति की बात किया जा रहा है तो यहाँ पे थियोफ्रेस्टस करेक्ट आंसर हो जाएगा, option A Theophrastus. Genera Plantarum पुस्तक जो है किसकी लेखक है, यानी कि इस पुस्तक के लेखक कौन है? जेनेरा प्लांटेरम नामक किताब किसने लिखी है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा लीनियस, ऑप्शन ए को टिक करेंगे, लीनियस बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाता है। अगला प्रश्न है कि पादप और जंतु आपस में कैसे भिन्न होते हैं? पादप और जंतु आपस में कैसे भिन्न होते हैं? कैसे भिन्न होते हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा स्थानीय वृद्धि वृद्धि के द्वारा दोनों भिन्न हो सकते हैं, क्योंकि पादप जो होता है वो एक ही स्थान पर रह करके वृद्धि करते हैं, लेकिन जंतु यानी अलग-अलग जगहों पर ये वृद्धि करते हैं, तो दोनों में हम कह सकते हैं ये भिन्न देखने को मिलता है, ऑप्शन सी। स्पंज क्या होता है? स्पंज क्या होता है?
तो स्पंज एक प्रकार का जीव होता है, ऑप्शन बी स्पंज भी एक प्रकार का जीव ही है। अपनी पुस्तक सिस्टेमा नेचुरई में संपूर्ण जीवधारियों को कितने जगत में विभाजित किया? सिस्टेमा नेचुरई किसकी पुस्तक थी? लीनियस की। तो लीनियस ने इस पुस्तक में पूरे संपूर्ण जीवधारियों को कितने भागों में विभाजित किया? तो दो भागों में विभाजित किया। कौन कौन? तो ये आपको ध्यान में रखना है, एक तो आपका पादप जगत और दूसरा जंतु जगत में इन्होंने विभाजित किया था। ठीक है, अरस्तु द्वारा समस्त जीवों को किन दो समूहों में विभाजित किया गया था? अरस्तु ने भी समस्त जीवों को दो भागों में विभाजित किया था। उनमें से हम रख सकते हैं किसे किसे, तो ये ध्यान रहेगा जंतु समूह और वनस्पति समूह। जंतु और वनस्पति, जंतु और वनस्पति, यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए को टिक करेंगे। ठीक है, पांच जगत वर्गीकरण इन्होंने प्रस्तावित किया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम्स में देखने को मिला है। पांच जगत वर्गीकरण के पितामह किसे कहा जाता है? यहाँ पे विटेकर आपको याद रखना है, विटेकर। ठीक है, विटकर ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। और कब किया था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में, ये आपको ध्यान रखना है, उन्नीस सौ उनहत्तर में। अगला प्रश्न है कि सभी यूकैरियोटिक एक कोशिकीय जीवों का संबंध किससे होता है? यूकैरियोटिक एक कोशिकीय जीवों का संबंध किससे होता है? तो आप इस तरह से याद रखिए यूपी, यूपी बस याद रखिए, छोटा सा एक वर्ड यूपी, यानी कि अभी फिलहाल यूपी काफ़ी चर्चा में इलेक्शन चल रहा है, तो यूपी सब याद रखिए, यू का मतलब यूकैरियोटिक और पी का मतलब प्रोटिस्टा, यूपी प्रोटिस्टा। यूकैरियोटिक जो होंगे एक कोशिकीय जो जीव होंगे वो प्रोटिस्टा के अंतर्गत आता है, यानी सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा बी। अगला प्रश्न, पांच जगत वर्गीकरण में किस एकल जगत में नीले हरे शैवाल, नाइट्रोजन स्थिरीकरण बैक्टीरिया और मेथेनोजेनिक आदि जीवाणु सम्मिलित किए गए, सम्मिलित किए गए, किस में रखा जाता है इनको? तो इन सभी को किस में रखा जाता है? मोनेरा के अंतर्गत रखा जाता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर होगा। देखिए पांच जगत जो वर्गीकरण था उसमें मोनेरा, प्रोटिस्टा, पादप, कवक और जंतु को शामिल किया गया। तो मोनेरा के अंतर्गत ये सभी आते हैं, जैसे कि आपका हो गया जीवाणु हो गया, साइनोबैक्टीरिया हो गया, आर्की बैक्टीरिया हो गया, ये सभी के सभी इसी के अंतर्गत आते हैं, मोनेरा के अंतर्गत। ठीक है, नेक्स्ट वन है कि हिस्टोरिया एना एनामेलियम पुस्तक के लेखक कौन है? हिस्टोरिया एनिमेलियम जो पुस्तक के लेखक हैं उनका नाम क्या होगा? अरस्तु। अरस्तु ऑप्शन ए को टिक करेंगे। पादप एवं जंतु के बीच स्थित युगलिना किस जगत के अंतर्गत आते हैं? युगलिना किस जगत के अंतर्गत आता है? तो ये भी आता है आपका प्रोटिस्टा के अंतर्गत। यू देखिए यहाँ पर भी क्लियर हो जाएगा, यूपी मैंने आपको बताया था, यू से युगलिना और पी से प्रोटिस्टा, युगलिना भी प्रोटिस्टा के अंतर्गत ही आता है। ठीक है, नेक्स्ट वन की आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? लीनियस को कहा जाता है।
अगला प्रश्न है कि यूग्लीना क्या है? यूग्लीना क्या है? तो यूग्लीना एक कोशिकीय जीव है। एक कोशिकीय जीव को ही तो इसमें हम लोग रखते थे, एक कोशिकीय जीव को ही प्रोटिस्टा के अंतर्गत रखा जाता है। तो सही आंसर ऑप्शन सी। वर्गीकरण की आधारभूत इकाई क्या होती है? वर्गीकरण की आधारभूत इकाई किसे माना जाता है? तो वर्गीकरण की आधारभूत इकाई के रूप में हम जो जानते हैं स्पीसीज को, स्पीसीज यानी सही आंसर ऑप्शन ए को टिक करेंगे, ठीक है, स्पीसीज यानी कि जाति। चलिए अगला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण करने वाले एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव को आप किस जगत में रखेंगे? एक कोशिकीय और यूकैरियोटिक, तो क्यों क्लियर हो गया, यूकैरियोटिक यानी कि यू और पी, इसको जोड़ दीजिए यू पी, तो किस में आ जाएगा? प्रोटिस्टा के अंतर्गत, यानी राइट आंसर ऑप्शन डी, ठीक है, प्रोटिस्टा। प्राणी जगत का सबसे बड़ा फाइलम कौन सा होता है? प्राणी जगत का सबसे बड़ा जो फाइलम है वो कौन सा है? वो है Arthropoda, Arthropoda option C. Next one क्या है कि कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? एकदम most important question, super duper question है। कोशिका की, सॉरी, कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो इसको मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि क से कवक तो क से काइटिन, बस क से क आप जोड़ दीजिए। कवकों की कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है, जबकि पादपों की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, ये आपको याद में रखना है। नेक्स्ट उनकी हाइड्रा, जेलीफिश, सरीसृप, उभयचर आदि किस जगत के अंतर्गत आते हैं? हाइड्रा हो गया, जेलीफिश हो गया, सरीसृप, उभयचर आदि किस जगत के अंतर्गत आता है? तो इन सभी का संबंध हो जाता है, आ, राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, मेटोजोआ। देखिए जंतु जो है, यानी जैसे कि पांच जगत वर्गीकरण में मैंने आपको क्या बताया, मोनेरा आता है, प्रोटिस्टा आता है, पादप, कवक और एक लास्ट था जंतु। जंतु को यहाँ पर मेटोजोआ के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इस जगत में सभी बहुकोशिकीय जंतु संभोजी यूकैरियोटिक उपभोक्ता जीव सम्मिलित किए जाते हैं, जिन्हें हम लोग मेटोजोआ के अंतर्गत रखते हैं, ठीक है। उभयचर हो गया, पक्षी आता है, स्तनपायी जीव, इन सभी इसी के अंतर्गत आता है, मेटोजोआ के अंतर्गत। नेक्स्ट उनकी प्रोकैरियोटिक तथा यूकैरियोटिक में मुख्य अंतर क्या होता है? प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में मुख्य अंतर क्या होता है? केंद्रक कला की अनुपस्थिति, केंद्रक कला की अनुपस्थिति। तो अगर हम बात करें कि किसमें होता है केंद्रक, किसमें नहीं होता है, तो ध्यान रखिएगा प्रोकैरियोटिक में केंद्रिका जो होता है वो अनुपस्थित होता है, नहीं होता है, जबकि यूकैरियोटिक में होता है, यूकैरियोटिक में मौजूद होता है। एक क्वेश्चन हाल ही में पूछा गया था, जैसे राइबोसोम में, प्रोकैरियोटिक के राइबोसोम में कितने प्रकार के एस पाए जाते हैं, तो सत्तर एस प्रकार के, किसमें, तो प्रोकैरियोटिक में, ठीक है। जबकि यूकैरियोटिक में बात करें तो यूकैरियोटिक में राइबोसोम के अस्सी एस प्रकार के पाए जाते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स है जैसे कि आपको याद में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया कि एटीपी का निर्माण कहाँ होता है, एटीपी का निर्माण कहाँ पे होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी का निर्माण होता है, ध्यान रखेंगे। ट्रैफिक पुलिस किसे कहते हैं? ट्रैफिक पुलिस के नाम से किसे जाना जाता है?
ट्रैफिक पुलिस के नाम से हम लोग गोल्जी काय को जानते हैं, यानी यहाँ पे ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, गोल्जी काय। ध्यान रखिएगा इसकी खोज किसने की थी, तो कैमिलो गोल्जी नामक जो वैज्ञानिक थे उन्होंने इसकी खोज किया था। और यह सूक्ष्म नलिकाओं के समूह एक एवं एक थैलियों का बना होता है, इसे आपको थोड़ा थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इसे हम लोग ट्रैफिक पुलिस के नाम से जानते हैं, याद रखेंगे। केंद्रक के विभाजन की क्रिया को कहते हैं, केंद्रक के विभाजन की क्रिया को क्या कहते हैं? केंद्रक के विभाजन की क्रिया कहलाता है karyokinesis, karyokinesis option B. Next one, नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? तो नाभिक के अलावा ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है, डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है, यानी ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, जीव द्रव्य का नामकरण किसके द्वारा किया गया था? जीव द्रव्य जिसको इंग्लिश में प्रोटोप्लाज्म के नाम से जानते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया भी आपका इंग्लिश वर्ड ही है, हिंदी वर्ड उसका सूत्रकणिका होता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखेंगे। जीव द्रव्य हिंदी में और इंग्लिश में इसको प्रोटोप्लाज्म के नाम से जाना जाता है। तो इसका नामकरण किसके द्वारा किया गया था? पुरकिंजे के द्वारा किया गया था, पुरकिंजे, ये ध्यान रखना, पुरकिंजे, ठीक है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? नेक्स्ट वन ये कह रहा है कि जीव द्रव्य के संबंध में कौन सा कथन सही है? जीव द्रव्य यानी प्रोटोप्लाज्म के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला पॉइंट, यह एक तरल गाढ़ा रंगहीन पदार्थ होता है। जीव की सारी जो जैविक क्रियाएं होती हैं इसी के द्वारा होता है। इसे जीवन का भौतिक आधार भी माना जाता है, यानी तीनों के तीनों पॉइंट्स बिल्कुल सही है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। निम्न पदों पर विचार करना है, तो इसके संबंध में तीन पॉइंट्स दिया गया, तीनों को पढ़िए। क्या कह रहा है पहला पॉइंट्स कि जीव द्रव्य को दो भागों में बांटा गया, जीव द्रव्य को दो भागों में बांटा गया। पहले भाग को हम लोग जानते हैं कोशिका द्रव्य के नाम से, दूसरा जो होता है केंद्रक द्रव्य के नाम से जाना जाता है, यानी कि एक होता है साइटोप्लाज्म और दूसरा होता है न्यूक्लियोप्लाज्म, इस तरह से। तो दो भागों में बांटा गया। नेक्स्ट पॉइंट कि जीव द्रव्य का लगभग 80% भाग जल होता है, ये भी बिल्कुल सही है। जीव द्रव्य में कार्बनिक एवं अकार्बनिक यौगिकों का अनुपात इक्यासी अनुपात नौ है, उन्नीस है। तो ये पॉइंट देखिए गलत है, क्योंकि यहाँ पे जो रेशियो दिया गया है वो उल्टा दिया गया है। अकार्बनिक और कार्बनिक का ये रेशियो होता है, लेकिन अगर कार्बनिक और अकार्बनिक की बात करें तो उन्नीस रेशियो इक्यासी हो जाएगा ये इस तरह से। तो ये पॉइंट आपका गलत है। तो सही क्या होगा, केवल एक और दो, ऑप्शन ए। कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ध्यान रखना है कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है, तो राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, हैदराबाद, ठीक है, हैदराबाद राइट आंसर है। कोशिका के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? यह जीवन की सबसे छोटी कार्यात्मक और रचनात्मक इकाई मानी जाती है। इसका अध्ययन साइटोलॉजी के नाम से जाना जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने किया था सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, ये भी बिल्कुल सही है, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में सबसे पहले किया गया था। तो यहाँ पे कोई भी गलत नहीं है, कोई भी गलत नहीं, इसलिए ऑप्शन डी को टिक करेंगे, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। निम्नलिखित में से सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? सबसे छोटी कोशिका कौन सी है?
सबसे छोटी कोशिका के रूप में हम लोग माइकोप्लाज्म को जानते हैं, माइकोप्लाज्म ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट वन क्या कह रहा है, सेल का नाम जो है, सेल जो नाम दिया गया था यानी कोशिका जो नाम दिया गया था किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने दिया था सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। C will be correct answer. Lysosome कार्य करता है, लाइसोसोम क्या कार्य करता है? तो लाइसोसोम का जो कार्य है वो अंतःकोशिकीय पाचन में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और लाइसोसोम को हम लोग आत्महत्या की थैली के रूप में भी जानते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन कहलाता है। माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन क्या कहलाता है? इसे हम लोग क्रिस्टी के नाम से जानते हैं, क्रिस्टी, ठीक है, क्रिस्टी ऑप्शन ए। जीवाणु और नील हरित शैवाल किसके अंतर्गत आता है? तो स्टार्टिंग में ही हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि जीवाणु हो गया, नील हरित शैवाल हो गया, जैसे कि आर्की बैक्टीरिया हो गया, साइनोबैक्टीरिया हो गया, ये किसके अंतर्गत आता है? तो ये आता है आपका प्रोकैरियोटिक मोनेरा के अंतर्गत, प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंतर्गत। Right answer option A prokaryotic, ठीक है। कोशिका का समूह किसका निर्माण करते हैं? कोशिकाओं का जो समूह होता है किसका निर्माण करते हैं? तो उत्तक अंगों का निर्माण करते हैं, उत्तक अंग ऑप्शन सी। सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है? सबसे बड़ी कोशिका होती है किसकी? शुतुरमुर्ग के अंडे की, शुतुरमुर्ग के अंडे की, यानी C will be correct answer. देखिए दो तीन क्वेश्चंस जो कि एग्जाम्स में डायरेक्ट पूछे जाते हैं वो मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जैसे अगर आपसे पूछ ले कि मानव में सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है, मानव में सबसे छोटी कोशिका होता है पुरुषों में जो स्पर्म होता है, यानी जिसको हम लोग शुक्राणु कहते हैं, वो होता है मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका। अगर मानव में सबसे बड़ी कोशिका पूछे, मानव में सबसे बड़ी कोशिका, यहाँ तो आपने देखा कि सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की होता है, लेकिन अगर मानव में पूछे तो वहाँ पे हम लोग कहीं कहेंगे महिलाओं के जो अंडाणु है उसको, ठीक है, महिलाओं के अंडाणु जो कि मानव की सबसे बड़ी कोशिका मानी जाती है। और मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका अगर आपसे पूछे कि मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सा है, तंत्रिका तंत्र, ठीक है, तंत्रिका तंत्र, इसे ध्यान रखना, जिसे हम लोग न्यूरॉन कह सकते हैं। न्यूरॉन की जो कोशिका होती है उसे, यानी तंत्रिका तंत्र की कोशिका, न्यूरॉन की कोशिका सबसे लंबी कोशिका, और इसे मस्तिष्क की कोशिका भी कहा जाता है, मस्तिष्क की कोशिका के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो तीन पॉइंट्स है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आपको ध्यान में रखना है। माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया जिसको हिंदी में सूत्रकणिका कहा जाता है, ये किसमें अनुपस्थित होता है? तो ये जीवाणु में नहीं होता है, क्योंकि अक्सर ये क्वेश्चंस भी पूछा जाता है डायरेक्ट कि जीवाणुओं में कितने सूत्रकणिकाएं पाई जाती है, कितने गुण जो कि माइटोकॉन्ड्रिया होता है, शून्य होता है, बिल्कुल भी नहीं होता है, अनुपस्थित होता है, ठीक है। कौन सा कोशिकांग आत्म आत्मघाती थैली कहलाता है? आत्मघाती थैला कहलाता है, तो लाइसोसोम करेक्ट होगा, लाइसोसोम ऑप्शन बी को टिक करेंगे। और अगर आपसे पूछ ले कि लाइसोसोम की जो खोज है वो किसके द्वारा किया गया था, तो 1955 में डी डुबे के द्वारा किया गया था, डी डुबे के द्वारा। राइबोसोम की खोज किसने किया था? राइबोसोम का खोज भी 1955 में जी ई पैलेड नामक वैज्ञानिक ने किया था, जी ई पैलेड, ठीक है। क्रोमोसोम यानी कि जिसको गुणसूत्र के नाम से जानते हैं हिंदी में, इसकी खोज 1888 में किया गया था वाल्डेयर ने, वाल्डेयर, ये आपको याद में रखना है। नेक्स्ट पॉइंट, निम्न में से कौन सा जीव एक कोशिकीय है? एक कोशिकीय जीव कौन सा है?
तो ध्यान रखिएगा, एक कोशिकीय जीव के अंतर्गत अमीबा भी आता है, पैरामीशियम भी आता है, जीवाणु भी आता है, यानी राइट आंसर ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। ये सभी एक कोशिकीय जीव के अंतर्गत आते हैं। कोशिका का शक्ति घर क्या कौन सा है? कोशिका का शक्ति घर यानी कि कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। Mitochondria, C will be correct answer. अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा यानी किसका मुख्य कार्य प्रोटीन संश्लेषण है? ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया। प्रोटीन संश्लेषण का मुख्य कार्य इसका होता है किसका? राइबोसोम का, राइबोसोम ऑप्शन सी। सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में सामर्थ्य है वो कौन सा है? सबसे छोटा जो जीव है स्वयं विकास और प्रजनन करने में सामर्थ्य है माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा ऑप्शन ए। वह श्वसन श्रृंखला का उपयोग कर पादप कोशिकाओं में ऊर्जा का उत्पादन करता है कौन? तो पादप कोशिकाओं में ऊर्जा का यानी कोशिकाओं में ऊर्जा का जो स्रोत होता है माइटोकॉन्ड्रिया होता है, ऑप्शन बी। देखिए ध्यान रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया के संबंध में दो तीन पॉइंट्स पूछा जा सकता है, जैसे कि इसका सर्वप्रथम जो खोज किया गया था किसके द्वारा, तो 1890 ईस्वी में रिचर्ड अल्टमैन थे, उनका नाम था अल्टमैन, जनरली हम लोग अल्टमैन ही जानते हैं। अल्टमैन ने सबसे पहले इसको खोजा था 1890 में, जिसको, जिसको इन्होंने नाम दिया था बायोब्लास्ट, ठीक है, बायोब्लास्ट नाम दिया था। लेकिन बाद में यानी कुछ वर्षों के बाद, करीब सात से आठ वर्षों के बाद अठारह सौ संतानवे अंठानवे में बेंडा ने इसको माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया था, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। लाइसोसोम के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? लाइसोसोम के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? पहला पॉइंट्स कि इसमें ऐसे एंजाइम होते हैं जिसमें जीवद्रव्य को घुला देने की या फिर नष्ट कर देने की क्षमता होती है, बिल्कुल सही। इसे आत्महत्या की थैली के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे दोनों के दोनों पॉइंट्स बिल्कुल सही है, C will be correct answer. और लाइसोसोम की खोज 1955 में किसने किया था? डी डुबे ने किया था, ये ध्यान रखना है। अगला पॉइंट्स की राइबोसोम की खोज किसने किया? तो मैंने आपको बताया था राइबोसोम की खोज पैलेड, ठीक है, जी ई पैलेड 1955 में इसकी खोज की गई थी। अगला पॉइंट्स, जो राइबोसोम गुच्छे में मिलते हैं उन्हें पॉलीराइबोसोम या फिर पॉलीसोम कहलाते हैं। यह रचना किसकी बनी होती है? ये रचना किसकी बनी होती है? तो हम यहाँ पे कहेंगे ये रचना बनी होती है आरएनए एवं प्रोटीन की, आरएनए एवं प्रोटीन की, ऑप्शन बी। लाइसोसोम निम्नलिखित में से किस, आ, किससे रक्षा करती है? लाइसोसोम निम्नलिखित में से किससे रक्षा करती है, रक्षा करता है? तो ये देखिए विषाणु से भी जीवाणु से भी, यानी ए और बी दोनों करेक्ट होगा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। वायरस और बैक्टीरिया दोनों से रक्षा करता है लाइसोसोम। कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है? कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है?
तो कोशिका झिल्ली बनी होती है प्रोटीन एवं लिपिड की, प्रोटीन एवं लिपिड की। नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्न में से कौन से जीव कोशिका सिद्धांत का पालन नहीं करते? कोशिका सिद्धांत का पालन नहीं करते तो राइट आंसर ऑप्शन बी विषाणु। विषाणु कोशिका सिद्धांत का पालन नहीं करते। अच्छा, जो ये कोशिका सिद्धांत है किसने दिया था? स्लाइडेन और स्वान ने दिया था। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? तो बताया जा चुका है आपको, खोज अल्टमैन ने किया था, लेकिन बाद में वेंडा ने इसका नाम दिया था, यानी सही आंसर ऑप्शन सी को टिक करेंगे, अल्टमैन। क्रिस्टी सहायक होता है, क्रिस्टी किसके में सहायक होता है? तो ये प्रकाश श्वसन में सहायक होता है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, प्रकाश श्वसन में। कौन सा कोशिकांग पा, पाचक थैली कहलाता है? पाचक थैली कहलाता है कौन सा कोशिकांग? लाइसोसोम, लाइसोसोम ऑप्शन बी। आज की इस video का आखिरी क्वेश्चन है, लेकिन उससे पहले मैं आपको homework बता देता हूँ कि नेक्स्ट डेज का homework क्या रहने वाला है। तो कल का homework हम आपको दे रहे हैं, नेक्स्ट डेज का homework 238 से लेकर के 240 तक, ठीक है, जिसमें टॉपिक की अगर हम बात कर ले, क्योंकि काफ़ी लोगों की डिमांड रहती है, पेज अलग-अलग होता है, तो टॉपिक इसमें आपको मिलेगा, जैसे कि अभी हम लोगों ने इसमें जो देखा था कोशिका में कोशिका विभाजन आपको भी पढ़ना है, साथ ही साथ इसमें समसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन ये है, और इसके अंतर्गत अभी और आएगा जैसे जैव विकास, तो ये आप पढ़ के आएंगे जैव विकास, ठीक है। तो ये तीन चार टॉपिक इसके अंतर्गत अभी आएगा, तो आप इसको पढ़ के आएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि पादप कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है, किन्हें कहा जाता है? पादप कोशिकाओं का रसोई घर किसे कहते हैं? तो हरित लवक को कहा जाता है। C will be correct answer. तो आशा करते हैं कि आप लोग को आज का ये video अच्छा लगा होगा। video अगर आपको पसंद आया तो video को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए, ताकि इसी तरह के रोजाना न्यू कंटेंट आपको देखने को मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.